हेलो दोस्तों, मैं हूँ दिनेश के वोरा। स्वागत है आपका चैनल फाइव हिंदी के ऊपर। आज बात करेंगे निर्मला सीतारमन की बूस्टर डोज की। आज बहुत बड़ी न्यूज़ रही, सारा दिन चैनल्स उससे रंगे रहे। आ, करीब करीब मेरे ख्याल से 1921 पॉइंट सेंसेक्स उछला, 561 पॉइंट करीब निफ्टी उछला, अगर ये फिगर सही है मेरे आसपास के होंगे। काफ़ी हद तक जो आपके जो टैक्स रेट से उनको स्लैश किया गया, आ, उसमें ख़ास तौर से आ, जो मैट था उसको रिमूव किया गया जो 18.5 परसेंट के आसपास था। साथ में ही आपका जो दूसरा टैक्स था वो भी जो ऑलमोस्ट 35 परसेंट के आसपास आता था उसको रिड्यूस करके 25.17 परसेंट पे कर दिया गया। बहुत बड़ा बदलाव है। और जो नए यूनिट्स आए हैं इस एक अगस्त के बाद जो अगले 2023 तक आएंगे, जी हाँ डेट दी गई है तीन चार साल की, तो उनके ऊपर सिर्फ 15 परसेंट टैक्स और सरचार्ज आएगा, तो टोटल हो जाएगा 17.01 परसेंट के आसपास। और सरकार ने कहा है कि 1,45,000 करोड़ का नुकसान होगा, यानी कि 1.45 ट्रिलियन रुपीस का इनकम टैक्स और कॉर्पोरेट टैक्स के अंदर लॉस होगा। पर्सनल इनकम टैक्स में कोई छूट नहीं दी गई है। तो देखा जाए तो इंडस्ट्री को दिवाली का बोनांजा दिया गया है। आ, मुझे भी बहुत खुशी हुई देखकर, और कैपिटल मार्केट बहुत खुश था, स्टॉक मार्केट बहुत खुश था। जीएसटी के अंदर भी कुछ बदलाव की उम्मीद थी, लेकिन कुछ ऐसा हुआ नहीं, सिवाय होटल्स का टैरिफ में थोड़ा सा एक माइनर बदलाव किया गया, बाकी कोई खास चीज़ें जीएसटी के अंदर आई नहीं जिसकी बहुत उम्मीद थी। आ, अब क्या कहें साहब, पिक्चर कुछ अलग सी भी है यहाँ पर। यहाँ पर जो आपका कंसेशंस दी गई हैं, सारी कंसेशन उद्योगपतियों को दी गई हैं। फायदा उनको होगा 1,45,000 करोड़ का, जनता को नहीं। बजट्स जनता के लिए होते हैं, इंडस्ट्रीज को भी फायदा मिलना चाहिए, अल्टीमेटली सर्वाइवल उनका भी हक है। लेकिन इस बूस्टर डोज में जो सबसे बड़ी डोज है उसके अंदर जनता नहीं है, उसमें हमारा नाम नहीं है। अब सवाल उठता है, कई आज इकोनॉमिक चैनल्स के ऊपर बात थी, उन्होंने कहा कि बहुत बड़ा बूस्टर डोज है और दो तीन साल के अंदर बहुत इन्वेस्टमेंट आएगा, जॉब्स क्रिएट होंगे, ये होगा वो होगा। तो एंकर थे एक चैनल के, उन्होंने कहा सर मेरे लिए क्या है इसमें? आप कहते हो इससे चीज़ें बिकनी ज़्यादा शुरू हो जाएंगी, अगर मेरी जेब में पैसे ही नहीं है तो मैं कहाँ से खरीद लूँगा साहब?
अगर मेरी जेब के अंदर मनी नहीं है तो मैं कहाँ से खरीद लूँगा सर? मेरे लिए तो आपने एक पैसे की कंसेशन नहीं दी। मेरे लिए यानी कि आम आदमी के लिए पर्सनल इनकम टैक्स के लिए तो आपके दिल में कोई दया नहीं है। आप छोटा सा कोई मुझे कंसेशन दे देते तो मैं मान लेता। तो क्या ये 1,45,000 करोड़ की कंसेशंस रियल है? ये अनुमान लगाया गया है। ये गुलाबी पर्दा है, पिंक व्हील। मैं आपको बताता हूं सर, सरकार ने अपना इस साल का जो टारगेट रखा था इनकम टैक्स और कॉर्पोरेट टैक्स का, वो करीब करीब 13.5 लाख करोड़ का था और उन्हें उम्मीद थी कि पिछले साल की अपेक्षा हमको 17.3% का राइज मिलेगा इनकम टैक्स और कॉर्पोरेट टैक्स में। 6 महीने गुजर गए, 6 महीने में राइज मिला 4.7%। मैंने शायद एक पहले के एपिसोड में बताया था। हम ऑलरेडी 50,000 करोड़ शॉर्ट हो चुके हैं, ये रिकवर नहीं हो सकता, मैं आपको पहले बता दूं। जब तक फाइनल ईयर खत्म होगा तो ये शॉर्टेज बढ़ के 1 लाख करोड़ को क्रॉस कर जाएगी। हो सकता है ये शॉर्टेज 1.5 लाख करोड़ के आसपास भी हो जाए। ये वही फिगर है जिसको दिखाया गया है कि ये रेवेन्यू का लॉस होगा। तो क्या ये रेवेन्यू लॉस एक गुलाबी पर्दे के पीछे छिपाया जा रहा है कि ऑलरेडी लॉस है और उसको एक बहाना बना के बताया जा रहा है आपको कि ये जो हमने इंडस्ट्री को कंसेशंस दिए हैं उसकी वजह से है? इंडस्ट्री की हालत ये है कि कुछ टॉप की इंडस्ट्री को छोड़ के बाकी सारी इंडस्ट्री ऑलमोस्ट लॉसेस में है। बैंक सारे लॉसेस में, आपको मैं पहले बता दूं, पीएसयू सारे लॉस में, ऑयल के पीएसयू छोड़ दो तो, तो वो तो आपको एक पैसा देंगे नहीं। प्रॉफिट के ऊपर टैक्स होता है ना, तो पीएसयू आपको कोई टैक्स देने वाला नहीं, सिर्फ ऑयल कंपनीज को छोड़ के दो तीन। बाकी जो बड़ी कंपनीज हैं, एक अभी एक प्रोग्राम आ रहा था इसमें बताया कि शायद जो नेट बेनिफिट होगा, जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट होने की संभावना है वो रिलायंस को होगा कुछ 1500 करोड़, और फिर टीसीएस को उसका भी 1000-1100 करोड़ के आसपास होगा। अब मुझे नहीं समझ आता कि कौन सी कंपनी है सब मिला के 1,45,000 करोड़ का ये लॉस हो जाएगा। मेरे हिसाब से ये लॉसेस किसी भी हालत में 15-20 हज़ार करोड़ से ऊपर नहीं पहुंचेंगे, लेकिन मैंने कहा उसको 1,45,000 करोड़ का एक गुलाबी पर्दा बनाया गया और उसके पीछे छुपाने की कोशिश की जा रही है। ये जो नए रेट्स आए हैं 25% के और 17% के, इसके पीछे एक स्टार लगा हुआ है, उस पर लिखा है कंडीशंस अप्लाई, यानी कि ये तभी आपको अप्लाई करेंगे जब आपको बाकी सारी जो इंडस्ट्रियल कंसेशंस मिली हुई हैं उसको आप विड्रॉ कर लें। इसमें बैकवर्ड एरिया की कंसेशंस हैं, इसमें पावर के ऊपर सब्सिडीज हैं, इसमें कई किस्म के और कंसेशंस हैं। मैं आपको बताऊं, अगर वो सारे के सारी कंसेशंस अगर आप विड्रॉ कर लेते हैं तब आप 25 परसेंट पे टैक्स भरेंगे। इन एक्चुअलिटी वो कंसेशन मिला के फिर 35 परसेंट हो जाता है। ये एक कॉस्मेटिक चेंज है। ये वैसा ही कॉस्मेटिक चेंज है जैसे कि एक्सपोर्ट की जब पिछले हफ़्ते में एक बूस्टर डोज दी गई थी और कहा था कि हम एम ई I S scheme को हटा के दूसरी स्कीम ला रहे हैं तो पचास हज़ार करोड़ का हमारा रेवेन्यू फॉरगो हो जाएगा उसमें। फॉरगोन रेवेन्यू कहते हैं पचास हज़ार करोड़। एक्चुअली जब हमने बाद में देखा है इसको तो ये सिर्फ़ नाइन परसेंट ज़्यादा है ओरिजिनल एस्टीमेट से जो बजट में दिया गया था, क्योंकि अल्टीमेटली पैसा तो आपको एक्सपोर्ट इंसेंटिव का देना ही था, तो उससे सिर्फ़ नाइन परसेंट बढ़ा है ये, लेकिन शो किया गया पचास हज़ार करोड़। फिर गुलाबी पर्दा, पिंक व्हील। अब नई इन्वेस्टमेंट आएगी दो से तीन साल में, तब तक हम क्या करें साहब। अब यहाँ ऐसा हो गया कि एक मरीज मर रहा है, मरीज की बॉडी के अंदर कुछ नहीं है, उसको सलाइन चाहिए, लेकिन हमने भी किया किया हमने डॉक्टर को मजबूत कर दिया कि डॉक्टर मजबूत होगा तो मरीज ठीक हो जाएगा। डॉक्टर मतलब इंडस्ट्री से आप समझ लीजिए, और जो मरीज मतलब जनता। मुझे सैलाइन चाहिए, मेरी बॉडी में ताकत चाहिए ताकि मैं कुछ कर सकूँ, उठ के काम कर सकूँ, तो मुझे आपने दिया नहीं, आपने उसको ताकतवर बना दिया कि ये इसको ठीक कर देगा, अभी नहीं तो थोड़ा टाइम बाद कर देगा। तो पैसा किसको मिला? डॉक्टर को, इंडस्ट्रियलिस्ट को। 1,45,000 करोड़ पेपर पे, जो एक्चुअली होगा नहीं, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, क्योंकि एक लाख करोड़ के लॉसेस तो वैसे ही हैं इनकम टैक्स में। अब ये पिक्चर निकल के आती है यहाँ पे। विरोधी पक्ष वालों ने एज यूजुअल कमेंट करना था कि हाँ ये एक बहाना है, ऐसा है वैसा है। इसमें जयराम रमेश ने भी कहा, सीताराम येचुरी भी और राहुल गांधी भी। खैर मैं उनकी बात पे नहीं जाऊंगा, छोड़िए, वो तो आ, उनका काम है स्टेटमेंट देना, तो वो तो देंगे। लेकिन ये जिसे आप बूस्टर डोज कह रहे हैं, ये सिर्फ कुछ लोगों के लिए है, चंद लोगों के लिए है, कैपिटल मार्केट्स के लिए है, बस। आम इंसान के लिए क्या कोई एक घोषणा है इसके अंदर कि टैक्स स्लैब को, टॉप को 30 परसेंट से घटा के 25 परसेंट कर दो, 20 को घटा के 15 कर दो? नहीं। या आपका जो क्या कहते हैं कि जो फ्री आपकी इनकम है, ढाई लाख रुपए का स्लैब होता है, जहां तक इनकम टैक्स आपको नहीं लगता है। हालांकि कहने को उन्होंने कहा है कि पांच लाख तक जिसकी इनकम है उसकी जो एग्जाम्पशन पांच लाख है, लेकिन अगर आपकी पांच लाख और दो हजार रुपये इनकम है तो फिर आपकी एग्जाम्पशन लिमिट दो लाख पचास हजार है। तो हम तो आज भी ढाई लाख की एग्जाम्पशन लिमिट में बैठे हुए हैं, जो आज से करीब करीब समझिए छह साल पहले थी। मोदी जी, हमें क्या मिला आपने? हमें तो एक पैसे का कंसेशन नहीं है। मेरी जेब में पैसे नहीं तो मैं टीवी कहां से खरीदूंगा, कार कहां से खरीदूंगा, मकान कहां से खरीदूंगा, गैजेट्स कहां से खरीदूंगा, मोबाइल कहां से लूंगा, मैं कहां से लूंगा, आप बताइए।
आपने मेरी जेब में तो कुछ दिया नहीं, जो अमीर आदमी थे उसको आपने और दे दिया। जनता क्या करेगी? तो आप समझिए इस गुलाबी पर्दे को, परतें खुलेंगी तो दो चार दिन में आप लोगों को पता लगेगा असली पिक्चर क्या है। और डेटा जब टैक्स कलेक्शन के आएँगे तो मैं आपको इन्फॉर्म करता ही रहता हूँ। मैंने पहले कहा कि पचास हजार करोड़ की डायरेक्ट टैक्सेस में शॉर्टेज हो चुकी है पिछले छह महीने में, और अगले छह महीने में पचास हजार करोड़ की और ज्यादा शॉर्टेज होगी, हो सकता है एक लाख करोड़ के आसपास, तो डेढ़ लाख करोड़ तक आ जाएगी। ये वही अमाउंट है जो डिक्लेयर किया जा रहा है, क्या कि हम कंसेशन दे रहे हैं, और वो कंसेशन किसी हिसाब से भी एक, एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ नहीं होंगी, ये मैक्सिमम पंद्रह बीस हजार करोड़ के आसपास होंगी। ये वही कंडीशन आ जाएगी जो मैंने कहा था एक्सपोर्ट के लिए पचास हजार करोड़ का रेवेन्यू फॉरगोन, लेकिन एक्चुअली सिर्फ नाइन परसेंट ज्यादा है। तो ये कैमोफ्लेज है, ये घुमा फिरा के आपको फिगर्स दिए जा रहे हैं, ये दिखाने के लिए, ये हेडलाइंस मैनेजमेंट है। शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आपका चैनल है चैनल फाइव हिंदी। शुक्रिया।